जब भी हमारा oreo shake पीने का मन करता है हम मार्केट से लेके पीते हैं, लेकिन बहुत कम चीज़ों से और बहुत ही हेल्दी शेक आप घर में बना के तैयार कर सकते हैं। मेरे तो बच्चों का ये फेवरेट शेक है और हफ्ते में एक से दो दिन वो स्पेशली मुझसे ये शेक बनवाते हैं।
तो चलते हैं आज की इस रेसिपी को बनाने के लिए।
सब्सक्राइब बटन दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें।
शेक को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दो पैकेट oreo biscuit लिया है। चाहे तो आप इसका एक बड़ा वाला जो पैकेट आता है ना, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने बिस्किट को रैपर में से निकाल लिया है। तो अब हम क्या करेंगे कि इसे रफली तोड़ के मिक्सी के जार में डाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने पूरा एक पैकेट छोटा वाला oreo biscuit डाला है। अब हम इसमें डालेंगे चॉकलेट सिरप। इसकी वजह से इसका जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पे आप लगभग तीन से चार चम्मच चॉकलेट सिरप ज़रूर ऐड करिएगा। और शेक बना रहे हैं तो दूध के बगैर तो बनेगा नहीं, तो यहाँ पे आपको ऐड करना है लगभग एक गिलास दूध। तो दूध को आप क्या करें कि पहले उबाल लें, उबालने के बाद उसे नॉर्मल कर लें और उसे फ्रिज में रख के ठंडा कर लें। अब आपको यहाँ पे डालना है चीनी। तो चीनी यहाँ पे आप अपने मीठे के अनुसार डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे डेढ़ चम्मच चीनी डाला है। अब हम जार का ढक्कन लगा देंगे और शेक को अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो शेक यहाँ पे हमारा अच्छे से ग्राइंड हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे कि इसे सर्व करने से पहले कांच के ग्लासेस ले लेंगे और जो चॉकलेट सिरप होता है उसे हम क्या करेंगे कि गिलास के किनारे पे हल्का सा इस प्रकार से डाल देंगे। तो इससे क्या होगा कि जो शेक है वो हमारा देखने में अच्छा लगेगा, बिल्कुल मार्केट जैसा दिखेगा। तो ये देखिए, थोड़ा सा आप चॉकलेट सिरप इसके किनारे किनारे पे इस प्रकार से डाल दें। तो अब हम ग्लास में oreo shake डाल देंगे। अगर आपने यहाँ पे ठंडे दूध का इस्तेमाल नहीं किया है तो oreo shake को डालने से पहले दो तीन आइस क्यूब डाल दें। उसके बाद यहाँ पे आप oreo shake डालें। तो अब हम इसकी गार्निशिंग कर लेंगे। तो थोड़ा सा हम इसके ऊपर पहले चॉकलेट सिरप डाल देंगे। तो ये देखने में बिल्कुल मार्केट जैसा लग रहा है और इसका जो स्वाद है वो सच में बहुत लाजवाब है। मात्र दो मिनट में बनके तैयार हो जाता है। और थोड़ा सा हम इसके ऊपर बिस्किट का चूरा डाल देंगे। तो oreo biscuit के बीच का जो क्रीम होता है उसे पहले आप निकाल दें, उसके बाद इसे दरदरा कूट लें और गिलास के किनारे पे हम एक oreo biscuit लगा देंगे। और ये हमारा बहुत ही टेस्टी oreo shake बनके तैयार है। और चाहे तो आप इसे 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख दें, उसके बाद भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। आज की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। रेसिपी को बनाने में कोई भी समस्या है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं जल्द से जल्द आपके सवालों का जवाब दे सकूं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद अपना कीमती समय मुझे देने के लिए। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ recipe mantra में। तब तक के लिए बाय बाय।